मत्स्य विभाग में दो महीने के बाद बंद सीजन के बाद सोलह तारीख को जो था वो पहली बार मछली आई और जो हमारी इस बार जो मछली का उत्पादन हुआ है वो गत वर्ष से जो है लगभग दस मीट्रिक टन अधिक रहा है। लगभग ये तीस मीट्रिक टन सभी जलाशयों से हमारी फिश का जो है उत्पादन हुआ है और जिसमें कि गोविंद सागर में हमारे यहाँ लगभग पंद्रह पॉइंट फोर पंद्रह पॉइंट चार मीट्रिक टन जो है गोविंद सागर में मछली का उत्पादन हुआ, जो कि गत वर्ष से लगभग छः मीट्रिक टन जो है वो अधिक रहा। इसी प्रकार हमारा पौंग डैम से दस पॉइंट चार मीट्रिक टन जो है वो मछली पकड़ी गई और जो कि लगभग चार मीट्रिक टन गत वर्ष से अधिक रही। इसी प्रकार रणजीत सागर से भी चार पॉइंट छः मीट्रिक टन रही, जो कि गत वर्ष से अधिक रही है। हमारी कुल मिला के हमारा ये तीस मीट्रिक टन मछली का पकड़ी गई, जो कि गत वर्ष से हमारा दस मीट्रिक टन अधिक थी। इसका एक मुख्य कारण ये भी है कि विभाग जो है वो बड़े साइज़ का मछली के बीज जो है सत्तर एम एम से अधिक का बीज जो है पिछले दो तीन सालों से जो है कंटिन्यूसली डाल रहा है, तो उसके परिणाम जो हैं अब सामने आने लगे हैं। इसके अलावा बंद सीजन में इस बार जो था हमने काफ़ी टीमें भी गठित की थी और हमारे विभागीय अधिकारियों कर्मचारियों ने जो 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 उड़न दस्ते भी बनाए थे और उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया है। इस बार लगभग एक सौ साठ के आसपास जो है अवैध मत्स्य आखेट के मामले पकड़े गए और लगभग उनसे जुर्माना भी एक लाख पैंतीस हज़ार जो है वो वसूला गया लोगों से। तो उसी की वजह से जो है इस बार मछली जो है अधिक है और हमारे फिशरमैन्स के जो हैं उनको रेगुलर जो है वो रोज़गार मिलता रहे और उनको उनकी रोजी रोटी का सवाल है, तो इसलिए अगर उनको ज़्यादा उत्पादन मिलेगा तो डेफिनेटली उनके चेहरों पे जो है खुशी आएगी।